नमस्कार, मैं कीर्ति गौर, आप देख रहे हैं One World News. आज़ादी का वो समय जब महिलाओं को आंदोलन तक पहुँचने से पहले ही समाज की अनगिनत सीढ़ियों को तोड़ना पड़ता था। इसके साथ ही वो लड़ाई से स्वतंत्रता सेनानी के रूप में कार्य कर देश को आज़ादी दिलाने में अपना योगदान दे पाती थी। और आज series the unsung female warriors of India में ऐसी ही महिला की बात करने वाले हैं जो भारत के विधानसभा चुनाव लड़ने वाली पहली महिला बनी, कमलादेवी चट्टोपाध्याय, जिनका जन्म 3 अप्रैल 1903 बेंगलुरु में हुआ था। कमलादेवी बहुत निडर और बहादुर किस्म की महिला थी और वो कमलादेवी ही थी जिन्होंने महात्मा गांधी से सत्याग्रह में औरतों को शामिल करने की बात रखी। 1926 से पहले महिलाओं को चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं था, लेकिन कमलादेवी ने इसके खिलाफ अपनी आवाज उठाई और पहली महिला बनी जिन्होंने विधानसभा चुनाव लड़ा। हालांकि वो चुनाव हार गई थी, पर उनके इस कदम के बाद महिलाओं के लिए राजनीति के दरवाजे खुल गए थे। 1930 में जब पूरे देश में गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तैयारी चल रही थी, तब कमलादेवी ही थी जिन्होंने महिलाओं को इस आंदोलन का हिस्सा बनाने के लिए गांधी जी को समझाया था। कमलादेवी के साथ सरोजनी नायडू ने नमक सत्याग्रह के लिए दांडी मार्च में नमक कानून तोड़कर सत्याग्रह में हिस्सा लिया था। नमक कानून तोड़ने के मामले में बॉम्बे प्रेसिडेंसी में गिरफ्तार होने वाली कमलादेवी पहली महिला थी। आज़ादी मिलने तक कमलादेवी कई बार जेल गईं, कभी गांधी का नारा लगाते हुए, कभी नमक बेचने के लिए, तो कभी भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेने के लिए। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान वे 4 बार जेल गई थी और 5 सालों तक सलाखों के पीछे रही। कमलादेवी के इतने बहादुर फैसलों की वजह से पूरी दुनिया ने देखा कि भारतीय महिलाएं कितनी निडर और पुरुषों के साथ आज़ादी के लिए कंधे से कंधा मिलाकर चल रही हैं, जिसकी वजह से देश में महिलाओं को हिम्मत मिलने लगी आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ने की। 1942 में अखिल भारतीय महिला सम्मेलन की अध्यक्ष बनके महिलाओं को मैटरनिटी लीव देने व उनके अनपेड लेबर को नजरअंदाज ना करने की बात रखी। कमलादेवी भारत में नारी आंदोलन की मार्गदर्शक थी। आज़ादी के साथ साथ उन्होंने इंडियन नेशनल थिएटर की स्थापना करी, जो आज नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा है। और आज़ादी में उनके योगदान के लिए कमलादेवी को पद्म भूषण और पद्म विभूषण से सम्मानित किया। 3 अप्रैल 2018 को उनके 115वें जन्मदिन पर गूगल ने अपने होम पेज पर डूडल बनाकर उन्हें सम्मानित किया। 29 अक्टूबर 1988 को बॉम्बे में 85 वर्ष की आयु में उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली थी। कमलादेवी चट्टोपाध्याय ने स्वतंत्रता सेनानी के रूप में देश को आज़ादी दिलवाने और महिलाओं के लिए जो कार्य किए उनके इस त्याग को कभी भुलाया नहीं जा सकता। ऐसी और जानकारी पाने के लिए फॉलो करें One World News dot com. धन्यवाद।